गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं क्लास टेन मैथ और एक्सरसाइज इसमें 7.1 है, चैप्टर 7 है, coordinategeometry। तो इसका हम क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। इससे पहले क्वेश्चन नंबर वन हो चुका है, वहाँ आप देख सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर टू में देखिए, ये कहता है कि find distance between points zero zero and thirty six point fifteen. Can you now find distance between two towns A and B discussed in section 7.2? तो देखिए ये कह रहा है कि फाइंड डिस्टेंस बिटवीन, ये दो पॉइंट्स दिए गए हैं और जो हमारे पास सेक्शन 7.2 था उसमें भी हमारे पास यही दो पॉइंट दिए गए थे, तो उनके बीच का डिस्टेंस निकालना था। तो चलिए हम शुरू कर देते हैं। तो गिवन पॉइंट्स हमारे पास हैं, गिवन पॉइंट्स, गिवन पॉइंट्स ये टाउन ए और बी के हैं। तो गिवन पॉइंट्स ए जो पॉइंट है हमारे पास है ज़ीरो ज़ीरो, और जो बी पॉइंट है हमारे पास, तो ए पॉइंट हम यहाँ मान लेते हैं और बी पॉइंट जो है वो यहाँ पे है, ठीक है। और इसके कोऑर्डिनेट है हमारे पास थर्टी सिक्स कॉमा फिफ्टीन। तो इन दोनों के बीच में हमने डिस्टेंस निकालना है डिस्टेंस फॉर्मूले से। तो ये डिस्टेंस ए बी निकालना है हमने एक्चुअल में, ठीक है। तो डिस्टेंस ए बी हम लिखेंगे, then distance A B, distance A B क्या होगा बच्चों, स्क्वायर रूट, ये देखिए ये एक्स वन वाई वन है और ये एक्स टू वाई टू है। तो डिस्टेंस फॉर्मूला होता है हमारे पास, जैसे ए बी डिस्टेंस फॉर्मूला है तो ये हो जाएगा हमारे पास square root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. तो ये फॉर्मूला आप लर्न कर लीजिए, ये डिस्टेंस फॉर्मूला होता है। यहाँ पे एक्स वन ये है, वाई वन ये है, एक्स टू थर्टी सिक्स है, वाई टू फिफ्टीन है। तो हमें x two minus x one करूँगा पहले, यानी थर्टी सिक्स स्क्वायर।
थर्टी सिक्स में से ज़ीरो माइनस करेंगे तो thirty six minus zero square whole square plus fifteen minus zero whole square, ठीक है। तो आगे क्या आएगा बच्चों, थर्टी सिक्स ही रह जाएगा ये, तो थर्टी सिक्स माइनस ज़ीरो क्या होता है थर्टी सिक्स, तो thirty six square plus fifteen square, तो ये ए बी आ जाएगा, यानी ए और बी दो टाउन्स हैं उनके बीच का डिस्टेंस है ये। तो A B is equal to क्या आएगा बच्चों, अब हम थर्टी सिक्स का स्क्वायर कर सकते हैं या इनके फैक्टर्स कर सकते हैं। तो थर्टी सिक्स स्क्वायर होता है, थर्टी सिक्स का स्क्वायर कर लेते हैं। तो इसमें देखिए थर्टी सिक्स स्क्वायर आता है one hundred, one thousand two hundred ninety six और फिफ्टीन स्क्वायर आता है टू टू फाइव। तो अब इन दोनों को ऐड कर लेते हैं हम, तो ऐड करके देखिए क्या आएगा। तो इन दोनों को ऐड करके आ जाएगा fifteen twenty one, A B आ चुका है। अब हम इसके फैक्टर कर लेते हैं, वन फाइव टू वन के फैक्टर कर लेंगे, ठीक है। तो ये कितने पे चला जाएगा, ये थ्री पे चला जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और ज़ीरो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, ठीक है। अब फिर ये थ्री पे जाएगा तो ये आ जाएगा थ्री वन जा थ्री और थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। अब ये थर्टीन पे जाएगा सीधा, थर्टीन थर्टीन जा वन सिक्स नाइन होता है और थर्टीन पे वन आ जाएगा, ठीक है। अब हम इनके पेयर्स बना के स्क्वायर के उसमें लिख लेते हैं। तो ये देखिए आपके पास क्या आ जाएगा बच्चों, इसको हम लिख सकते हैं three square into thirteen square और ए बी है ये डिस्टेंस, ठीक है। तो ए बी कितना आ जाएगा आपके पास, ये स्क्वायर से दोनों के स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएंगे और ये थ्री मल्टीप्लाई थर्टीन रह जाएगा, और थ्री मल्टीप्लाई थर्टीन जो होता है बच्चों ए बी डिस्टेंस आ जाता है थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन होता है तो ये इतना आ जाएगा आपका डिस्टेंस ए बी, आंसर है ये आपका, ठीक है। ए बी डिस्टेंस ये आ गया, दोनों टाउन्स के बीच में डिस्टेंस है ये 39 किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद बच्चों।